हेलो एवरीवन, आज का हमारा topic BA BSc third year linear algebra exercise 2.1। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 17 की। तो क्वेश्चन नंबर 17 हमारे पास show that the set 1 iota is linearly dependent in the context of vector space C over C, but 1 iota is linearly independent in the context of the vector space C over R. ठीक है जी, यहाँ पे क्या कहते हैं, अगर हमारे पास वेक्टर स्पेस C है ओवर द फील्ड C पर, तो हमारे पास जो वेक्टर्स, जो ये सेट होगा हमारे पास, ये सेट कैसा होगा जी, linearly डिपेंडेंट होगा। ठीक है, बट अगर हमारे पास फील्ड को चेंज कर दिया जाए, फील्ड को चेंज कर दिया जाए, फील्ड C से हमारे पास क्या हो जाए, आर हो जाए, तो यही सेट हमारे पास क्या बन जाता है जी, linearly इंडिपेंडेंट हो जाता है। ठीक है, ये सब डिपेंड किस पे कर-, करता है, फील्ड पे डिपेंड करता है कि फील्ड हम क्या लेते हैं। ठीक है, तो करते हैं इसकी शुरुआत। तो हमारे पास in the context of, in the context of vector space C over C, ठीक है जी, इसमें हम बात करेंगे, हमें क्या दिखाना है, जो हमारे पास सेट है 1 आइटा, ये हमारे पास क्या होगा, L I, sorry L D होगा हमारे पास। ठीक है, तो in the context of vector space C over C consider, तो ए वन प्लस के B iota is equal to zero. ठीक है जी, वेयर जो मेरे पास ए और बी हैं ये कहाँ से बिलोंग करते हैं, ये बिलोंग करते हैं मेरे पास सी से। ठीक है, सी मेरे पास क्या है, फील्ड है, मैं इस सी की बात करता हूँ, इसके नहीं इसकी। ठीक है, क्योंकि जो ए और बी मेरे पास आएंगे वो कहाँ से आएंगे, फील्ड से आएंगे। ठीक है जी, ओके। तो अभी यहाँ पे इस कंडीशन को सेटिस्फाई करने के लिए मुझे ये बताओ, क्या ए और बी दोनों का जीरो होना जरूरी है या किसी और नंबर से भी, या अगर एक नंबर नॉन जीरो ले लूँ मैं तो भी मेरे पास ये जो कॉम्बिनेशन है वो मेरे पास क्या आ जाएगी, जीरो आ जाएगी। हाँ जी, ऐसा हमारे पास पॉसिबल है। ठीक है, सी और सी के अंदर अगर मैं यहाँ पे क्या पुट करूं, if A is equal to मेरे पास क्या हो जाए, 1 हो जाए, और बी इज इक्वल टू मेरे पास क्या हो जाए, माइनस आइटा हो जाए। ठीक है, तो भी मेरे पास ये कंडीशन क्या हो जाएगी, ट्रू हो जाएगी। ठीक है जी, this is true if A is equal to 1 और B is equal to minus iota. तो मुझे क्या मिल गया यहाँ से, एक नॉन जीरो नंबर मिल गया ना। ठीक है जी, एटलीस्ट एक नॉन जीरो मिला। ठीक है, अगर मैं यहाँ से this is true if A is equal to, अगर मैं यहाँ माइनस वन पुट कर दूं और बी के प्लेस पे क्या पुट करूँ, फिर ये माइनस वन हो गया, तो यहाँ से मेरे पास प्लस वन बनना चाहिए, तो यहाँ पे हम पुट करेंगे माइनस आइटा पुट कर दे, अगर यहाँ माइनस आइटा पुट, एक सेकेंड, ए वन था तो बी हमारे पास आएगा आइटा, ये मेरे पास बन जाएगा माइनस आइटा, ठीक है, ये माइनस वन है और माइनस आइटा के आइटा से मल्टीप्लाई करेंगे तो मेरे पास क्या आएगा, प्लस का वन आएगा, ठीक है जी, ये कैंसिल आउट हो जाएगा। और दिस इज ट्रू इफ अगर मैं ए की वैल्यू आइटा पुट करूँ, ठीक है, ए की वैल्यू आइटा पुट करूँ तो बी की वैल्यू क्या पुट करनी पड़ेगी मुझे, B is equal to minus one put कर दो, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे आइटा आएगा, यहाँ पे माइनस वन आइटा हो जाएगा, तो भी मेरे पास क्या बन गया, जीरो बन गया, ठीक है जी। तो यहाँ से मेरे पास क्या आ गया, at least one scalar is non zero, ठीक है जी, एटलीस्ट बोलो या फिर दोनों स्केलर मेरे पास क्या आ गए, नॉन जीरो आ गए। तो therefore there exist at least one scalar is non zero, therefore the set 1 iota is linearly dependent in C over C, ठीक है जी। इसके अंदर मेरे पास जो ये सेट होगा, ये सेट मेरे पास क्या करता है जी, लिनियरली डिपेंडेंट हो जाता है, ठीक है, क्योंकि मेरे पास क्या आ गया, at least one scalar non zero. जब हमारे पास नोट ऑल जीरो हो, मतलब एटलीस्ट एक नॉन जीरो हो, तो उस केस में क्या बनते हैं, वेक्टर्स L.D. बनते हैं, ठीक है। अब इसी चीज को हम बात करेंगे दूसरे वेक्टर स्पेस के अंदर, किसके अंदर, दूसरा कॉन्टेक्स्ट हमारे पास किसका होगा, सी ओवर आर का, ठीक है। तो उसको मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, in the context of vector space C over R, ठीक है जी। सी ओवर आर के अंदर बात करेंगे, सेम काम यहाँ पे करेंगे, consider A into one plus K B into iota is equal to zero where A B belongs to R. अब मुझे ए और बी दोनों नंबर आर से चाहिए, रियल नंबर चाहिए। अब देखो हमने जब यहाँ सोल्व आउट किया तो यहाँ पे हमारे पास एक नंबर कैसा था जी, आइटा, एक नंबर कैसा था, माइनस आइटा, एक नंबर कैसा था, आइटा, एक नंबर हमारे पास क्या था, कॉम्प्लेक्स नंबर था, ठीक है। तो हम इस कॉम्बिनेशन को जीरो बना पाए। लेकिन जब रियल नंबर के अंदर बात करेंगे तो रियल नंबर के अंदर ऐसा कोई भी स्केलर नहीं मिलेगा जो इस कॉम्बिनेशन को जीरो बना दे एक्सेप्ट जीरो जीरो, ठीक है जी। तो this is true only if A is equal to zero और B is equal to zero. तो ये कंडीशन ट्रू कब होगी, जब हमारे पास ए जीरो हो बी जीरो हो, ठीक है। Therefore the set 1 iota is linearly independent in the vector space C over R. ठीक है जी, सी ओवर आर के अंदर ये हमारे पास क्या बनाएगा, लीनियरली इंडिपेंडेंट बनाएगा। ठीक है, जल्दी से नोट कीजिए, बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। इसके बाद हमारे पास क्वेश्चन नंबर 18, let U V W be the vectors of vector space VF, A B belongs to F, so that the set, so that the set U V W, U V W is linearly dependent, is linearly dependent if the set U plus K AV plus BW और V comma W is linearly dependent. ठीक है, ये हमारे पास क्वेश्चन दिया हुआ है। तो हमारे पास U V W vectors हैं वी एफ के और ए भी बिलोंग करता है एफ से। ठीक है जी, so that the set U V W हमारे पास क्या आ जाए, लीनियरली डिपेंडेंट आ जाए। ये लीनियरली डिपेंडेंट कब आए, अगर मेरे पास ये सेट क्या हो, लीनियरली डिपेंडेंट। ठीक है जी, तो करते शुरुआत इसी से। Let the set U plus K A V plus K B W V comma W is linearly dependent if and only if there exist scalars A B C not all zero, ठीक है। ए बी सी स्केलर एग्जिस्ट करते हो, ये सब बी से भी कैसे हो मेरे पास जीरो ना हो, यानी एट लीस्ट एक मेरे पास क्या हो नॉन जीरो आ जाए, ठीक है, नॉट ऑल जीरो ये हमारे पास है, ठीक है जी। तो कंसिडर, तो ये हमारे पास if and only if A B C belongs to F not all zero, तो मैं इसको यहाँ पे इफ से लिख देता हूँ। इफ मेरे पास क्या हो जाए ए यू प्लस के ए वी प्लस के बी डब्ल्यू प्लस के, अब देखो यहाँ पे ए बी हमारे पास ऑलरेडी यूज हो चुका है, तो हम यहाँ से इसको कुछ और नाम दे देते हैं स्केलर्स को। इसको मान लेता हूँ ए वन है, ए टू है, ए थ्री है, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे फिर कंफ्यूजन हो जाएगी। तो ए वन, फिर हमारे पास बी वन, बी वन है तो वी आएगा, प्लस के C one, A one B one, A one तो ए टू हमारे पास, ठीक है, ए टू और A three W is equal to zero, ठीक है जी। इसको मैं क्या लिख सकता हूँ, और एक काम करते हैं, हमें क्या दिखाना है, यू वी डब्ल्यू को लीनियरली डिपेंडेंट दिखाना है, तो हम यहाँ से यू वी डब्ल्यू कॉमन निकाल लेते हैं। जब यहाँ से यू कॉमन निकलेगा तो मेरे पास यहाँ से क्या आएगा, मेरे पास क्या था यू, ठीक है, यू कॉमन निकालेंगे तो यहाँ से ए वन आएगा और यू मेरे पास कहीं नहीं है, तो ए वन यू प्लस के, अब वी कॉमन निकालेंगे तो मेरे पास क्या आएगा, ए ए वन प्लस का ए टू और वी मेरे पास बाहर हो गया, प्लस का, अब डब्ल्यू कॉमन निकालेंगे तो मेरे पास क्या आएगा ए वन बी, ठीक है, प्लस का A three W is equal to zero. और ये कॉम्बिनेशन जीरो के इक्वल पॉसिबल कब होगा, इफ मेरे पास U V W R L D, U W मेरे पास क्या होंगे, एल डी होंगे, तो हमारे पास ये पॉसिबल होगा। क्यों? क्योंकि हमारे पास जो स्केलर्स हैं A one A two A three, ये क्या है, नॉट ऑल जीरो, ये जीरो के इक्वल है ही नहीं। ए वन हमारे पास यहाँ पे, ठीक है, तो रीजन लिख देंगे यहाँ पे, because A one A A one plus A two और ए वन बी प्लस के A three not all zero, ये हमारे पास सभी के सभी जीरो के इक्वल नहीं होंगे, यानी एट लीस्ट एक तो हमारे पास क्या मिलेगा, नॉन जीरो मिलेगा, ठीक है। हमने यहाँ पे लिखा नॉट ऑल जीरो, मतलब एट, एट लीस्ट कम से कम एक हमारे पास का नॉन जीरो हो, तो यहाँ पे इवन नॉन जीरो होगा तो हमारे पास बाकी कुछ भी हो जाए, ठीक है। तो हमारे पास यहाँ से कॉम्बिनेशन क्या बन जाएगी, जीरो बन जाएगी। तो उस केस में जो वेक्टर्स आएंगे हमारे पास यू वी डब्ल्यू, वो मेरे पास क्या बन जाएंगे, लीनियरली डिपेंडेंट। जल्दी से नोट कीजिए। इसके बाद बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 19।
Prove that the vectors a1, a2 and b1, b2 in V2F are LD if, ये LD कब होंगे, if a1 b2 माइनस के a2 b1 मेरे पास क्या आ जाए, जीरो के इक्वल आ जाए। ठीक है जी, हमें ये प्रूव करना है कि ये वेक्टर्स मेरे पास क्या होंगे, L.D होंगे। ठीक है, L.D कब होंगे, जब मेरे पास ये कंडीशन होल्ड करती हो, राइट। ठीक है जी, तो इसको मैं एक वेक्टर को मान लेता हूँ u और दूसरे वेक्टर को मान लेता हूँ मैं v। ठीक है जी, तो let u is equal to a one a two and v is equal to b one b two. ठीक है जी, वेक्टर्स L.D होंगे। ठीक है, two vectors are L.D if and only if one is scalar multiple of other. एक हमारे पास को दूसरे का स्केलर मल्टीपल हो। ठीक है, स्केलर मल्टीपल हो तो मान लेते हैं let lambda belongs to F, और लैम्डा मेरे पास कैसा होना चाहिए, नॉन जीरो होना चाहिए, तो लैम्डा नॉन जीरो है। ठीक है जी, हमने एक नंबर ले लिया यहाँ से लैम्डा, लैम्डा जीरो हो गया तो फिर बात ही क्या करनी। ठीक है, तो हम बात यहाँ पे किसके करेंगे, नॉन जीरो की बात करेंगे। ठीक है, क्योंकि जब L.D दिखाते हैं, L.D के अंदर हमारे पास नॉन जीरो एग्जिस्ट करना चाहिए। ठीक है जी, तो ये मेरे पास लैम्डा ले लिया, lambda belongs to F, that is lambda कैसा है, non zero, if and only if की कंडीशन है। तो हमारे पास जो u है वो क्या है, लैम्डा टाइम v है, स्केलर मल्टीपल हमारे पास ये हो गया। और u मेरे पास क्या है, ए वन ए टू है, लैम्डा टाइम v मेरे पास क्या है, बी वन बी टू है। ठीक है जी, अब कंपेयर कर दो इसको, यानी एक काम करते हैं पहले मल्टीप्लाई कर लेते हैं, तो lambda b one lambda b two. ठीक है जी, तो यहाँ से हमारे पास therefore a one is equal to lambda b one and a two is equal to lambda b two. तो यहाँ से लैम्डा की वैल्यू आएगी हमारे पास, क्या आएगी, a one by b one is equal to lambda, एंड यहाँ से A two by B two is equal to lambda. ठीक है जी, दोनों के लिए क्या लैम्डा के इक्वल है, तो हम लिख सकते हैं यहाँ से, तो therefore A one by B one is equal to A two by B two. ठीक है, अब कर दो यहाँ से cross multiply, A one B two is equal to B one A two, तो A one B two minus के B one A two is equal to zero. यहाँ पे ए टू बी वन लिखा हुआ है, कोई नहीं, इसको हम आगे पीछे लिख देते हैं ए टू बी वन, इससे कोई फर्क नहीं पड़ने वाला। ठीक है, तो मेरे पास क्या आ गया, ये कंडीशन आ जाएगी जी। ठीक है, इफ एंड ओनली इफ हमारे पास क्या हो, A one B two minus के ए टू बी वन क्या आ जाए, जीरो के इक्वल आ जाए। यही हमें प्रूव करना था और यही हमने प्रूव कर दिया। जल्दी से नोट कीजिए, बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। इसका तो हमारे पास question number 20, if P of X is the vector space of all polynomials over the field F, then so that the infinite set, so that the infinite set 1 x, x square, x cube and so on is linearly independent, is linearly independent. ठीक है जी, हमें ये शो करना है कि हमारे पास जो इनफाइनाइट सेट होगा, ये सेट हमारे पास क्या बनता है जी, इनफाइनाइट linearly इंडिपेंडेंट बनता है। ठीक है, और पी ऑफ एक्स हमारे पास क्या है, वेक्टर स्पेस है ऑल पॉलिनोमियल्स का ओवर द फील्ड एफ। तो करते हैं शुरुआत इसी से, let P of X is the vector space of all polynomials over the field F. ठीक है जी, तो हम यहाँ से अब स्केलर्स चूज करेंगे। स्केलर्स हम पॉलिनोमियल के अकॉर्डिंग चूज कर लेते हैं, अदरवाइज ए बी सी डी कहाँ तक लेके जाएँगे। ठीक है जी, तो Let a naught, a one, a two, a three, a four and so on, ठीक है जी, बिलोंग्स टू एफ। ये हमारे पास क्या करते हैं, एफ से बिलोंग करते हैं। तो नाउ कंसिडर, अब क्या करेंगे, इनकी लीनियर कॉम्बिनेशन, लीनियर कॉम्बिनेशन लिखेंगे तो ए नॉट की 1 के साथ, ठीक है जी, तो ए नॉट इंटू वन प्लस के ए वन इंटू एक्स प्लस के ए टू एक्स स्क्वायर प्लस के ए थ्री एक्स क्यूब प्लस के एंड सो ऑन, ठीक है जी, इज इक्वल टू मेरे पास क्या आएगा, जीरो आएगा, ठीक है। जो जीरो होगा मेरे पास, क्या इस जीरो को मैं जीरो पॉलीनोमियल में लिख, लिख सकता हूँ? हाँ जी, इस जीरो को हम जीरो पॉलीनोमियल लिख सकते हैं। लीजिए अगले स्टेप में लिख देते हैं, a two x square plus a cube x plus के एंड सो ऑन, इसको लिखूंगा मैं जीरो इंटू वन प्लस के जीरो इंटू एक्स प्लस के zero into x square plus के zero into x cube plus के एंड सो ऑन, ऐसा हम लिख सकते हैं ना। मैंने क्या किया, उसको इसी फॉर्म में बना दिया, ठीक है, वन इंटू एक्स इंटू, ठीक है जी। अब क्या करना, हमें कंपेयर करना है, comparing the coefficients of like terms. Like terms के कोफिशिएंट को कंपेयर करेंगे तो हमारे पास यहाँ से क्या आएगा, ए नोट की वैल्यू जीरो, ए वन की वैल्यू जीरो, ए टू की वैल्यू जीरो, ए थ्री की वैल्यू जीरो एंड सो ऑन, ठीक है जी। तो यहाँ से हम लिख सकते हैं इसको, that is a I is equal to zero for all I. हमारे पास आई हमारे पास क्या होगा, I is equal to one two three and so, ठीक है जी। ये हमारे पास था, all a I is equal to zero आ गए हैं, इट मीन्स देयरफॉर जो हमारे पास इनफाइनाइट सेट होगा, infinite set one x x square x cube and so on is linearly independent, क्योंकि सभी के सभी स्केलर्स की वैल्यू मेरे पास क्या आ गई जी, जीरो के इक्वल आ गई है। ये जीरो के इक्वल आ गई है तो हमारे पास जो इनफाइनाइट सेट होगा ये सेट कैसा हो जाएगा, linearly independent. इसके बाद बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। तो अब हमारे पास question number 21, so that the vectors Vectors u is equal to 1 plus iota, 2 iota और v is equal to 1 1 plus iota in V to C are L D linearly dependent, but in V to R are L I. ये क्वेश्चन हमने पीछे किया था अभी, L.D. और L.I. का सी कॉन्टेक्स्ट ऑफ सी और सी और सी और आर, ठीक है। ये क्वेश्चन बिल्कुल सेम वैसा ही क्वेश्चन है, तो करते हैं इसको। वेक्टर्स हमारे पास है, यू दे रखा है, वेक्टर्स वी दे रखा है हमारे पास, in V to C are L D. अगर वेक्टर्स L.D. हैं तो हमारे पास जो स्केलर मल्टीपल वेक्टर्स क्या होंगे, एक दूसरे के स्केलर मल्टीपल होंगे, ठीक है जी। गिवन हमारे पास u is equal to 1 plus के आइटा 2 आइटा और v is equal to 1 1 plus iota, ठीक है जी। Two vectors are L.D. if and only if they are scalar multiple of each other, ठीक है जी। एक दूसरे क्या हो, स्केलर मल्टीपल हो। हम बात किसके कर रहे हैं, सी और सी के अंदर, ठीक है जी, यानी इन वी टू सी, यानी टू डायमेंशन वेक्टर स्पेस की और फील्ड क्या है, सी है। इन वी टू सी के अंदर लेट द स्केलर, हम स्केलर मान लेते हैं कि स्केलर हमारे पास क्या होगा जी, alpha plus iota beta form का होगा, ठीक है। ये किससे बिलोंग करेगा, सी से बिलोंग करेगा। Alpha plus iota beta belongs to C, क्योंकि जो सी के अंदर नंबर आते हैं वो कैसे होते हैं, कॉम्प्लेक्स नंबर होते हैं, और कॉम्प्लेक्स नंबर को हम ऐसे लिखते हैं अल्फा प्लस आइटा बीटा या फिर ए प्लस आइटा बी, ठीक है। चलो इसको ए प्लस आइटा बीटा लिखो या अल्फा प्लस आइटा बीटा लिखो, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, स्केलर है हमारे पास। तो अब हम बात करते हैं नाउ जो वेक्टर्स यू होगा वो मान लेते हैं यहाँ पे क्या है, alpha plus iota beta time है किसका, वी का, ठीक है जी। तो यू के लिए मेरे पास है 1 प्लस आइटा 2 आइटा और अल्फा प्लस आइटा बीटा, और वी की वैल्यू मेरे पास है 1 1 प्लस आइटा, ठीक है जी। तो 1 plus iota 2 iota as it is, अंदर मल्टीप्लाई करेंगे 1 प्लस आइटा बीटा, ठीक है जी। इसके अंदर मल्टीप्लाई करेंगे अल्फा प्लस आइटा बीटा की 1 प्लस आइटा के साथ, तो मैं यहाँ साइड में मल्टीप्लाई कर लेता हूँ, फिर लिख देते हैं उसको, ठीक है।
Alpha plus iota beta one plus iota, तो अल्फा की मल्टीप्लाई करेंगे तो अल्फा प्लस के अल्फा आइटा, फिर बीटा के करेंगे आइटा बीटा, फिर आइटा स्क्वायर माइनस वन तो माइनस के बीटा, तो ये बनेगा अल्फा माइनस के बीटा और अल्फा प्लस बीटा आइटा, ठीक है जी। ये हमारे पास बन जाएगा यहाँ से इसकी और इसकी मल्टीप्लाई क्या आती है, अल्फा माइनस के beta plus iota alpha plus के बीटा, ठीक है। हमने इसके मल्टीप्लाई कर ली, हमारे पास ये आ गया। अब क्या करेंगे, इनको कंपेयर करेंगे, हाँ जी, कंपेयर करके हम अल्फा बीटा की वैल्यू फाइंड कर लेंगे, हमें पता चल जाएगा कि जो वैल्यू आती है हमारे पास, जो स्केलर आता है वो स्केलर क्या है, ठीक है। तो therefore one plus iota is equal to alpha plus iota beta, हाँ जी, मेरे पास यहाँ से ये आ गया, ओके। एंड दूसरा मेरे पास आता है two iota is equal to alpha minus के बीटा प्लस आइटा अल्फा प्लस के बीटा, हाँ जी, मेरे पास ये आ गया, ओके। तो अब हमें इन दो इक्वेशंस को सोल्व आउट करना है। एक बन के मेरे पास इक्वेशन वन और एक बन के मेरे पास इक्वेशन नंबर टू। अब इनको सोल्व करेंगे तो हम यहाँ से अल्फा और बीटा की वैल्यू को फाइंड करेंगे, ठीक है जी। तो यहाँ से हमारे पास अल्फा की वैल्यू वन आती है कंपेयर करें तो, और बीटा की वैल्यू मेरे पास यहाँ से वन आती है, ठीक है। अगर अल्फा की वैल्यू वन है, बीटा की वैल्यू वन है, तो यहाँ पर सेटिस्फाई करना चाहिए इसको, ठीक है जी। तो अल्फा की वैल्यू वन पुट करेंगे, बीटा की वैल्यू वन पुट करेंगे, वन माइनस वन जीरो हो गया, ठीक है। यहाँ पुट करेंगे टू आइटा, तो टू आइटा बन गया, ठीक है जी। तो therefore from equation one and two alpha is equal to one और बीटा इज इक्वल टू वन। तो अल्फा की वैल्यू मेरे पास क्या आ गई, वन के इक्वल आ गई, बीटा की वैल्यू मेरे पास क्या आ गई, वन के इक्वल आ गई। मैंने क्या किया, जस्ट मैंने यहाँ से कंपेयर कर लिया कि अल्फा की वैल्यू यहाँ से वन आ गया, बीटा की वैल्यू यहाँ से वन आ गया, ठीक है जी। अगर ये वन वन इसकी वैल्यू है तो इस इक्वेशन को सेटिस्फाई करनी चाहिए, ठीक है। तो हमने क्या किया, इसके अंदर पुट करके चेक कर लिया, अल्फा वन बीटा वन पुट करो जीरो बन गया, यहाँ पुट करो टू बनेगा और आइटा टू आइटा और टू आइटा हमारे पास यहाँ पे है, तो कंडीशन क्या होगी, सेटिस्फाई हो गई, हाँ जी, ठीक है। अदरवाइज इसको आप दूसरे तरीके से सोल्व कर सकते हो, एलिमिनेशन अप्लाई कर सकते हो, सब्स्टिट्यूशन अप्लाई कर सकते हो, ठीक है, वो आपकी चॉइस है। तो हमारे पास यहाँ से इज ये हमारे पास आ गया, ठीक है। तो therefore scalar alpha plus iota beta is equal to हमारे पास क्या हो जाएगा, वन प्लस के आइटा, और ये किससे बिलोंग करता है, सी से बिलोंग करता है, ठीक है। तो मेरे पास जो स्केलर है वो स्केलर कैसा है जी, नॉन जीरो है, ठीक है। तो therefore vectors u and v are L D, ठीक है। मेरे पास जो वेक्टर्स हैं वो कैसे आ गए जी, L.D. आ गए। इसको मैं ये ऐसे लिख सकता हूँ नॉन जीरो, ठीक है जी, अल्फा प्लस आइटा हमारे पास क्या है, नॉन जीरो है। तो ये वेक्टर्स मेरे पास क्या आ गए, L.D. आ गए। अब यही बात हम किसमें करेंगे, आर के अंदर बात करेंगे, ठीक है। अब आर के अंदर बात करेंगे तो हम स्केलर चूज करेंगे, वहाँ से वहाँ स्केलर चूज करेंगे तो वहाँ पे भी हमारे पास वैल्यू क्या आएगी, वन प्लस आइटा आएगी। लेकिन जो वन प्लस आइटा होगा वो मेरे पास वी टू आर के अंदर तो बिलोंग करेगा ही नहीं, क्योंकि आइटा तो कॉम्प्लेक्स नंबर है और आइटा आर के अंदर तो आएगा नहीं, ठीक है जी। Moreover in V two R scalar one plus iota doesn't belongs to R, ठीक है जी, scalar 1 plus iota doesn't belongs to R, therefore vectors U and V are L I. U और वी मेरे पास क्या होंगे, L I होंगे, क्योंकि हमारे पास जो कॉम्बिनेशन होगी उस कॉम्बिनेशन को जीरो बनाने के लिए हमारे पास क्या हुआ, सिर्फ दोनों वेक्टर्स कैसे होने चाहिए, जो स्केलर्स आएँगे वो कैसे होने चाहिए, जीरो होने चाहिए, ठीक है जी। और यहाँ से हमारे पास क्या होंगे, मल्टीपल नहीं होंगे, राइट। जल्दी से नोट कीजिए, हमने इसी एक की हेल्प से दूसरे को लिख दिया कि वी टू आर के अंदर scalar one plus iota doesn't belongs to R, ठीक है। तो therefore vectors U and V are L I, क्योंकि स्केलर हमारे पास यही एग्जिस्ट करता है यहाँ पे। इसके बाद बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट और हमारे पास ये लास्ट क्वेश्चन है इस एक्सरसाइज का, 22। So that two vectors, so that two vectors of the vector space V over C, V over C, where C is the set of complex numbers are L.D. if and only if one of them is a scalar multiple scalar multiple of the other. ये हमारे पास को जी स्केलर मल्टीपल हो एक दूसरे का, ठीक है जी। तो करते हैं इसको proof. So that two vectors of the vector space VC where C is the set of complex numbers are LD, ठीक है जी। हम दो वेक्टर्स लेके चलेंगे, उनको हम क्या दिखा देंगे, L D दिखा देंगे, ठीक है जी, ठीक है। So that two vector space are L D if and only one of them is scalar multiple of the other, ठीक है। तो L D vector लेके चलेंगे, उनको स्केलर मल्टीपल दिखाएँगे एक बार, फिर दूसरे केस में हम स्केलर मल्टीपल लेके चलेंगे, उनको L D दिखा देंगे। तो हमारे पास यहाँ पे दो केस बनेंगे, नेसेसरी कंडीशन, सुफिशिएंट कंडीशन, ठीक है, या फिर डायरेक्ट पार्ट और कन्वर्स पार्ट, ठीक है। तो हमारे पास दो वेक्टर्स की बात की है, तो दो वेक्टर हम चूज कर लेते हैं। लेट द वेक्टर्स, हम मान लेते हैं यहाँ से v1 v2 belongs to V over C, ठीक है जी। दो वेक्टर मेरे पास क्या है, V over C से बिलोंग करते हैं, ठीक है। ये वेक्टर्स हमारे पास क्या है, L D है, तो मान के चलते हैं let the vectors are L D, ये वेक्टर्स L D होंगे तो हमारे पास देयरफॉर जो vectors are L D, therefore, therefore there exist scalars, scalar exist करेंगे ए बी, ठीक है, बिलोंग्स टू सी, और यहाँ पे लिख देते हैं नॉट ऑल जीरो, ये सभी जीरो नहीं होंगे, एट लीस्ट इनमें से कम से कम एक हमारे पास कैसा मिलेगा, नॉन जीरो मिलेगा, ठीक है, तभी तो ये L D होंगे ना, तो स्केलर एग्जिस्ट करते हैं, तो सच दैट हमारे पास यहाँ से अब बन जाएगा therefore there exist scalars A B belongs to C not all zero such that जो इनकी लीनियर कॉम्बिनेशन हमारे पास ए वी वन प्लस के B V two is equal to zero, जो लीनियर कॉम्बिनेशन है वो मेरे पास क्या बन जाती है, जीरो बन जाती है, ठीक है जी। अब यहाँ से बात करते हैं not all zero, not all zero मतलब कम से कम एक तो कैसा होगा, नॉन जीरो होगा, तो मान के चलते हैं कि जो ए वी वन है वो कैसा मेरे पास नॉन जीरो है, ठीक है जी। वी वन नहीं, ए हमारे पास जो स्केलर है ए हमारे पास क्या है, नॉन जीरो है। Let A is non zero, ठीक है, ए हम नॉन जीरो लेके चलेंगे। फिर दूसरे केस में हम बी को नॉन जीरो लेके चलेंगे, ठीक है जी। ए नॉन जीरो है तो देयरफॉर हम क्या कर सकते हैं, A V one is equal to minus के बी वी टू, ठीक है जी। ए नॉन जीरो है, नॉन जीरो है तो उससे हम डिवाइड कर सकते हैं, ठीक है। V one is equal to minus के B upon A V two, इसको मैं ऐसे लिख दूँ, यहाँ से मेरे पास क्या आ गया, therefore vector V one is scalar multiple of v2, ठीक है। तो यहाँ से v1 मेरे पास क्या गया, स्केलर मल्टीपल आ गया v2 का, ठीक है जी। Similarly if you take b is non zero, अगर हम b को नॉन जीरो लेते हैं तो हमारे पास क्या आएगा, vector v2 is scalar multiple of v1। जो वेक्टर v2 होगा वो स्केलर मल्टीपल हो जाएगा v1 का, अगर हम b को नॉन जीरो लेके चलते हैं। B को नॉन जीरो लेके चलेंगे तो b से डिवाइड कर देंगे, ठीक है। तो मेरे पास ये चीज़ तो हो गया, हमें क्या दिखाना था, वेक्टर्स L.D हैं तो वे क्या होंगे, स्केलर मल्टीपल होंगे। हाँ जी, हमने दिखा दिया vector v1 scalar multiple है v2 का, या वेक्टर v2 scalar multiple है v1 का। तो एक पार्ट तो हमने यहाँ पे कर दिया। अब बात आती है दूसरे पार्ट की। सेकंड पार्ट के अंदर हमने करना क्या है, is scalar multiple of the vector other, एक वेक्टर दूसरे का स्केलर मल्टीपल होगा, राइट, ठीक है। जल्दी से इसको नोट करो, फिर बात करते हैं इसके दूसरे पार्ट की, कन्वर्स पार्ट की। मैं इसको यहाँ पे लिख देता हूँ कन्वर्स पार्ट को। कन्वर्सली, कन्वर्सली हम लेके चलते हैं, जो वेक्टर्स हैं एक दूसरे के स्केलर मल्टीपल हैं। Let the vectors v1 and v2 are scalar multiple of other, scalar multiple of the other, ठीक है, स्केलर मल्टीपल ऑफ, यहाँ पे लिख देता हूँ मैं ईच अदर, ठीक है, क्योंकि दो वेक्टर हो गए हमारे पास, एक दूसरे का स्केलर मल्टीपल है, स्केलर मल्टीपल है तो एक स्केलर एग्जिस्ट करेगा, therefore there exist a scalar lambda मान लेते हैं, और लैम्डा क्या है, नॉन जीरो है, ये बिलोंग करता है फील्ड से, ठीक है जी, हमने लैम्डा ले लिया नॉन जीरो, राइट। तो यहाँ से v1 is equal to lambda time v2, ठीक है, लैम्डा नॉन जीरो था। अब हमें दिखाना क्या है कि ये वेक्टर मेरे पास क्या है जी, L.D है, L.D होंगे तो क्या होना चाहिए यहाँ पे, एटलीस्ट एक स्केलर मेरे पास कैसा होना चाहिए, नॉन जीरो होना चाहिए। तो हम क्या करते हैं, इसको इस साइड लिख दें v1 माइनस के lambda v2 is equal to zero, हाँ जी, और यहाँ पे मैं इसको ऐसे लिख सकता हूँ, और one dot v one minus के lambda dot v two is equal to zero, ये लिख दिया हमने यहाँ पे, ठीक है। तो therefore there exist at least one scalar is non zero, hence vectors v1 and v2 are linearly dependent. बस इतना सा काम करना था और हमारी एक्सरसाइज यहाँ पे कंप्लीट होती है। बात करेंगे नेक्स्ट एक्सरसाइज की नेक्स्ट क्लास के अंदर। तब तक वीडियो को एंजॉय करो और अच्छी लगे तो आपके सामने एक लाइक का बटन मिलता है, उसको लाइक भी कर दिया करो, ठीक है, ताकि मुझे मोटिवेशन मिलता है कि आप वीडियो देख रहे हो, आपको वीडियो पसंद आ रही है, ठीक है। मिलेंगे जल्दी फिर नेक्स्ट क्लास के अंदर। Bye bye, take care, see you, thank you for watching.